आज हम आपको बताएंगे कि आप अपनी इंटरनेट स्पीड को 20% तक कैसे बढ़ा सकते हैं। भारत में स्लो इंटरनेट एक समस्या है और इस ट्रिक के ज़रिए आप कुछ हद तक उस समस्या से निजात पा सकते हैं। होता यह है कि विंडोज़, कोई भी विंडोज़ है वो आपकी पूरी इंटरनेट स्पीड का 20% अपने इस्तेमाल के लिए ले लेती है। तो हम देखेंगे कि कैसे उस 20% को हम वापस पा सकते हैं। इसके लिए स्टार्ट पर क्लिक करें, रन टाइप करें, एंटर करें। रन बॉक्स में टाइप करें gpedit.msc। अगर आप विंडोज़ 7 प्रोफेशनल या विंडोज़ XP इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें gpedit.msc फ़ाइल होती है। अगर आप विंडोज़ 7 स्टार्टर, होम बेसिक या विंडोज़ 7 होम प्रीमियम वर्जन इस्तेमाल कर रहे हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें gpedit.msc फ़ाइल नहीं होती है। इस फाइल को आप कैसे पाएँ, इसके लिए आप हमारे दूसरे ट्यूटोरियल देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से उसे खोल सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। gpedit.msc टाइप करने के बाद ओके पर क्लिक करते हैं। ग्रुप पॉलिसी विंडो खुलती है, उसमें हम लोकल कंप्यूटर पॉलिसी के नीचे कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट पर क्लिक करते हैं। अब नेटवर्क पर डबल क्लिक करके ओपन करते हैं। उसके अंदर QoS पैकेट शेड्यूलर पर डबल क्लिक करते हैं। इसके बाद लिमिट रिजर्वेबल बैंडविड्थ पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं। प्रॉपर्टीज़ में बाय डिफ़ॉल्ट ये नॉट कॉन्फ़िगर्ड होता है, हम इसे इनेबल कर देते हैं। इनेबल करने के बाद बैंडविड्थ लिमिट ये नॉर्मली आपको 20% दिखेगी, इसको चेंज करके आप 0 पर कर दें और अप्लाई करें, ओके करें। इस तरह से हम अपनी इंटरनेट स्पीड को 20% तक आसानी से बढ़ा सकते हैं।